हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक वीडियो लेक्चर जो president of India यानी कि भारत के राष्ट्रपति से संबंधित केसेस पर आधारित है। LLM एंट्रेंस एग्ज़ाम और judiciary एग्ज़ाम में बहुत बार ये केसेस पूछे गए हैं। आज के वीडियो में हम तीन केसेस पर फोकस करेंगे। पहला है N B Khare versus Election Commission of India, दूसरा Ram Jawaya versus State of Punjab, तीसरा है Samsher Singh versus State of Punjab. आइए स्टार्ट करते हैं आज का ये लेक्चर। पहले बात करते हैं constitution के आर्टिकल 71 क्लॉज 1 की, जो कहता है all doubts and disputes arising in connection with the election of president are to be decided by the Supreme Court whose decision is final. इसका मतलब है कि राष्ट्रपति के चुनाव से संबंधित सभी शंकाओं और विवादों की जांच और विनिश्चय उच्चतम न्यायालय द्वारा किया जाएगा और उसका निर्णय अंतिम होगा। पहला केस देखते हैं, N B Khare versus Election Commission. The Supreme Court has held that it would not entertain any petition challenging the presidential election before the completion of the election process and declaration of the result. The Supreme Court has therefore held that a person who is neither a candidate nor an elector could not file a petition to challenge the president election. इस केस में माननीय सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि राष्ट्रपति के चुनाव को चुनौती देने से संबंधित कोई भी याचिका चुनाव संपन्न होने से पूर्व स्वीकार नहीं की जाएगी। अर्थात जब तक चुनाव की प्रक्रिया पूरी न हो जाए और परिणाम घोषित न हो जाए, उससे पहले कोई भी ऐसी याचिका जो उस चुनाव को सवालों के घेरे में खड़ी करती हो, वो माननीय सुप्रीम कोर्ट द्वारा स्वीकार नहीं की जाएगी। साथ ही इसमें ये भी कहा गया है कि जो व्यक्ति राष्ट्रपति चुनाव का कोई प्रत्याशी या फिर चयनकर्ता नहीं है, वो राष्ट्रपति के चुनाव को चुनौती नहीं दे सकता। अर्थात जो लोग चुनाव लड़ते हैं या फिर जो राष्ट्रपति को चुनते हैं, केवल वो ही इस चुनाव की वैधता को चुनौती दे सकते हैं, अन्य व्यक्ति इसे चैलेंज नहीं कर सकते। Presidential and vice presidential election act का सेक्शन 14 भी यही बात करता है कि राष्ट्रपति के चुनाव को या तो प्रत्याशी द्वारा या फिर 10 या 10 से अधिक चयनकर्ताओं द्वारा ही चुनौती दी जा सकती है।
दूसरा केस है Ram Jawaya versus State of Punjab. Mukherjee Chief Justice speaking on behalf of the Supreme Court stated that our constitution has adopted the British system of parliamentary executive, that the president is only a formal or constitutional head of the executive, and that the real executive power are vested in the minister or the cabinet. इस केस का फैसला देते समय उस समय के मुख्य न्यायाधीश मुखरीजा जी ने कहा था कि हमारे संविधान ने संसदीय कार्यपालिका की ब्रिटिश प्रणाली को अपनाया है, जिसमें राष्ट्रपति केवल औपचारिक या संवैधानिक प्रमुख है। वास्तविक कार्यपालिका शक्तियां मंत्रिमंडल में निहित हैं। दोस्तों, हमारी संवैधानिक प्रणाली में सारे काम भले ही राष्ट्रपति के नाम पर होते हैं, लेकिन वो केवल नाम मात्र के ही प्रमुख होते हैं। असली शक्तियां प्राइम मिनिस्टर और मंत्रिमंडल के पास होती हैं। अब बात करते हैं हमारे आज के लास्ट केस पर, Samsher Singh versus State of Punjab. The Supreme Court stated that it was not correct to say that the president is to be satisfied personally in exercising the executive power. The president is only a formal or constitutional head who exercises the power and function conferred on him by or under the Constitution on the aid and advice of his Council of Ministers. Whenever the Constitution requires the satisfaction of the President for the exercise by him any power or function, it is not his personal satisfaction, but in the constitutional sense the satisfaction of the Council of Ministers. इस केस में माननीय सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि ये कहना सही नहीं है कि अपनी कार्यपालिका शक्तियों का प्रयोग करते हुए राष्ट्रपति की संतुष्टि उसकी निजी संतुष्टि है। राष्ट्रपति केवल औपचारिक और संवैधानिक प्रमुख हैं और वह अपनी शक्तियों का प्रयोग संविधान की सीमाओं के भीतर रहकर मंत्रिपरिषद की सलाह और सहयोग पर कार्य करेंगे। जब कभी भी संविधान में संतुष्टि शब्द का प्रयोग होगा राष्ट्रपति से जुड़े मामलों के लिए, तब ये संतुष्टि उनकी व्यक्तिगत संतुष्टि न होकर मंत्रिपरिषद की संतुष्टि होगी। तो दोस्तों, ये था हमारा आज का video. Please like, share and comment.